क्या haryana vidhan sabha chunav में वोटिंग प्रतिशत का गिरना कुछ नए इशारे कर रहा है या फिर परंपरागत रूप से वोटिंग परसेंटेज का गिरना जो इशारे करता है इसका भी मतलब वही है? haryana vidhan sabha chunav में congress पार्टी की लहर और उसकी उम्मीदें क्या टूट रही हैं? क्या bjp एक बार फिर से वापस आने को तैयार है या फिर congress अपने दावे पर उतरेगी खरी और बनाएगी सरकार? इन सभी सवालों का जवाब तलाशने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं आशीष त्रिपाठी। News18 के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अब बात करेंगे haryana vidhan sabha chunav की। जी हां, विधानसभा चुनाव अपने आप में राज्य के लिए एक बहुत बड़ा उत्सव होता है। 90 विधानसभा सीटों वाली haryana vidhan sabha chunav की ये गहमा-गहमी अब शांत हो चली है, लेकिन अब यहां से नए सवाल, नई गहमा-गहमी और नए उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। वोटिंग परसेंटेज वीडियो बनने तक काफी अपेक्षाकृत कम रहा है, लेकिन क्या वोटिंग परसेंटेज बढ़ेगा और वोटिंग परसेंटेज बढ़ता है या नहीं बढ़ता, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन अब तक जो वोटिंग परसेंटेज इशारा कर रहा है वो ये इशारा कर रहा है कि वोटिंग परसेंटेज पिछली बार की अपेक्षा कम रहने वाला है। और एक्सपर्ट्स का कहना है, इतिहास गवाह है कि जब भी वोटिंग परसेंटेज कम रहता है तो उसे ये माना जाता है कि ये सत्ता के पक्ष में लहर चल रही है, इसलिए वोटिंग परसेंटेज कम है। जब सत्ता के विरोध में वोटिंग होती है तो वोटिंग परसेंटेज अपेक्षाकृत अधिक रहता है। और bjp ने तो वोटिंग परसेंटेज अधिक होने पर भी प्रो इनकम्बेंसी जैसे शब्दों का इस्तेमाल शुरू कर दिया था। बहरहाल अब यहां हरियाणा में उनका क्या होता है ये तो आगे हम बात करेंगे ही, और बहुत ज्यादा समय नहीं है, वो स्पष्ट हो भी जाएगा। 1000 से ज्यादा उम्मीदवार इस बार के विधानसभा चुनाव में हैं, लेकिन मुख्य मुकाबला bjp और congress के बीच है। वोटिंग परसेंटेज जो अब तक मिल रहा है उसमें यह बताया जा रहा है कि 29.5% वोटिंग अब तक हो चुकी है, लेकिन bjp और congress ये दो प्रमुख पार्टियां जिनके बीच टक्कर है, दोनों ही नवासी नवासी सीटों पर चुनाव लड़ रही हैं। चूंकि congress पार्टी ने अपनी सहयोगी पार्टी सीपीआईएम के लिए एक सीट छोड़ दी है, तो वहीं हिसार से गोपाल कांडा के लिए भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवार का नाम वापस ले लिया था। और यहां गोपाल कांडा जो कि निर्दलीय उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं, वो इस बार भारतीय जनता पार्टी का समर्थन प्राप्त कर रहे हैं। हालांकि haryana vidhan sabha chunav में और भी कई दिलचस्प मोड़ नजर आते हैं, दिलचस्प बातें हैं, वो भी हम आपको बताएंगे। बातें हैं राजनीतिक दलों की, बातें हैं उन नेताओं की जो बहुत लंबे समय से सत्ता में रहे लेकिन कभी शीर्ष कुर्सी तक न पहुंच सके, और जनता से जुड़े रहने वाले नेताओं को भी इस बार उम्मीद है कि हो सकता है कि उनकी पार्टी उन्हें मुख्यमंत्री बनने का मौका दे। हम बात कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता, लोगों से जुड़कर रहने वाले और जननेता कहे जाने वाले अनिल विज की। जी हां, अंबाला की पृष्ठभूमि से आने वाले अनिल विज इस बार खुलकर बोल रहे हैं। उनका यह कहना है कि जो टेढ़ा बोलने वाले लोग हैं उनसे मैं ही मोर्चा लेता हूं। congress पार्टी को निपटाने वाला, congress पार्टी को उनके मुंह पर जवाब देने वाला नेता मैं ही हूं और आज तक मैंने पार्टी से कुछ नहीं मांगा। अब इसका सीधा सा मतलब है कि इस बार अनिल विज को यह उम्मीद है कि अगर पार्टी जीतती है तो उन्हें मुख्यमंत्री का चेहरा बनाया जाए। हालांकि अनिल विज ने इससे पहले कई मुख्यमंत्रियों के साथ काम किया, उनकी कैबिनेट में रह करके अपने अनुभवों को साझा कर पार्टी को चलाने और सत्ता में रह करके सरकार चलाने के लिए भी उन्होंने लगातार काम किया है। अब देखना यह होगा क्या इस बार का रिजल्ट bjp के पक्ष में जाता है और क्या अनिल विज को मौका मिलता है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे congress की। गुटबाजी से घिरी परेशान हैरान congress पार्टी के लिए चुनौती है उनकी गुटबाजी। एक्सपर्ट्स का कहना है और गाहे बगाहे मंच पर यह बात दिख भी जाती है, अब तो मीडिया में भी खुलकर सामने आ गई है कि कुमारी शैलजा अलग गुट है, Bhupinder Singh Hooda अलग गुट है और रणदीप सुरजेवाला का क्या कोई गुट है, ये भी लोग तलाश रहे हैं। बहरहाल अभी स्थिति यह है कि congress पार्टी की लहर है 10 साल के bjp के शासन के विरोध में जो एंटी इनकम्बेंसी जनरेट हुई है, अगर congress पार्टी के नेता आपस में इसी तरह से लड़ते रहे तो एक और मौका उनके हाथ से जा सकता है। क्या ये मौका भी congress की आपसी सिर्फ फुटव्वल की वजह से हाथ से निकल गया? क्योंकि वोटिंग परसेंटेज अभी तक कम है। जिस तरह की सत्ता विरोधी लहर चल रही थी, उस लहर का परिणाम क्या वोटिंग के बाद देखने को मिलेगा वोटों के रिजल्ट्स में जो 8 तारीख को जारी होने वाले हैं? बहरहाल अभी Bhupinder Singh Hooda, कुमारी शैलजा, रणदीप सुरजेवाला, ये सभी लोग congress पार्टी ही के लिए काम कर रहे हैं, लेकिन कभी एक साथ एक मंच पर ये इन विधानसभा चुनाव में नजर नहीं आया। हालांकि rahul gandhi की रैली में कुमारी शैलजा मंच पर पहुंची जरूर थी, लेकिन काफी मान मनोबल के बाद, और उसके बाद फिर वो वापस अपने कुछ सीमित क्षेत्र में जाकर प्रचार कर रही थी पार्टी के लिए। बात करें जेजेपी की, जो भारतीय जनता पार्टी के साथ संगठन में थी, भारतीय जनता पार्टी के साथ सरकार चलाई, माफ कीजिएगा, लेकिन सरकार में रहने के बाद कुछ अंदर खाने खटपट हुई। क्या वजह हुई कि दुष्यंत चौटाला सरकार से अलग हो गए, nayab saini मुख्यमंत्री बन गए और अब वो आज़ाद समाज पार्टी के साथ यहाँ पर चुनाव मैदान में है। और ये भी देखना अहम होगा कि जेजेपी जो कि चाबी के निशान पर चुनाव लड़ती है, अब क्या सत्ता की चाबी उनके हाथ पहुंचती है? क्योंकि पहली ही बार जब पार्टी बनी और उन्होंने चुनाव जीता तो 10 सीटें उन्हें विधानसभा में मिल गई और 10 सीटें मिलना मतलब आप सरकार बनाने के लिए सहयोग बहुत अच्छे से कर सकते हैं, बहुत अच्छा सपोर्ट आप किसी भी पार्टी को दे सकते हैं। तो उन्होंने उस वक्त bjp को सपोर्ट दिया। चूंकि congress के विरोध में ये पार्टी बनी थी, congress की विचारधारा के विरोध में ये चुनाव लड़ा गया था, इसलिए congress के साथ जाना तो स्वाभाविक था नहीं। bjp की विचारधारा के साथ उस वक्त उनकी विचारधारा मेल खाई। लेकिन इस बार क्या होगा? अब तो bjp से भी खटपट हो चुकी है, लेकिन क्या आंकड़े उन्हें साथ ला पाएंगे, ये भी देखना अहम होगा। और अगर ये साथ आते हैं तो क्या पुराने कड़वे अनुभवों को वो जज्ब कर पाएंगे एक बार फिर से सत्ता में वापस जाने के लिए? क्योंकि संकेत वोटिंग परसेंटेज यही कर रहे हैं कि वोटिंग परसेंटेज का कम रहना भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जाता हुआ दिखाई दे रहा है और सत्ता के पक्ष में जाता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि इस वक्त भारतीय जनता पार्टी की वहां सरकार है। और क्या सीटें बढ़ेंगी या कम होंगी? हालांकि एक्सपर्ट्स का तो यहां तक कहना है कि बिना गठबंधन के इस बार हरियाणा में पार्टी कोई भी सरकार नहीं बना पाएगी या पूर्ण बहुमत जैसी स्थिति कहीं भी बनती नजर नहीं आ रही। उसका एक विशेष कारण यह भी है कि वोटिंग परसेंटेज अभी भी बहुत कम दिखाई दे रहा है। हरियाणा की पृष्ठभूमि में bjp, congress या जेजेपी ही नहीं, आम आदमी पार्टी भी इस बार दाव आजमा रही है। अरविंद केजरीवाल जमानत पर छूट कर बाहर आए। हरियाणा में कुछ दिन उन्होंने प्रचार जरूर किया, लेकिन उनका वोटिंग परसेंटेज क्या पिछली बार के मुकाबले कुछ बढ़ेगा या जितने उनके उम्मीदवारों की जमानत जब्त हुई थी पिछली बार उससे कुछ कम जमानतें जब्त होंगी, क्या ये उम्मीद आम आदमी पार्टी कर रही है? ये भी बहरहाल आने वाले वक्त में स्पष्ट हो ही जाएगा। इसके अलावा कुछ बड़े चेहरे मसलन Bhupinder Singh Hooda, कुमारी शैलजा, nayab singh saini और कई ऐसे नेता जो इस बार अपनी चुनावी लड़ाई लड़ रहे हैं और इस बार उनकी साख भी दांव पर है, उनकी भी परिस्थितियां उनकी पार्टी के अनुसार तो ठीक है, लेकिन ग्राउंड पर क्या है हालात ये देखना होगा, क्योंकि परिणाम ही ये बात स्पष्ट कर पाएंगे, चुनावी परिणाम जो इस बार आने वाले हैं। चूंकि लंबे समय के बाद सत्ता में वापसी की उम्मीद यहाँ पर congress पार्टी को बनती दिखाई दे रही है और अभी कई तरह के राजनीतिक द्वंद्व हमने देखे, मसलन चाहे वो पहलवानों का विषय हो, किसानों का विषय हो, जो कि भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ी चुनौती इस चुनाव में दिखाई दिया था, जबकि congress पार्टी के लिए उनकी आंतरिक गुटबाजी ही एक बड़ी समस्या बना हुआ है। वोटिंग परसेंटेज का कम रह जाना या वोटिंग परसेंटेज का कम होना किस ओर इशारा कर रहा है, इस बारे में अगर आप भी कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय दे सकते हैं। लेकिन haryana chunav से जुड़ी एक आध वीडियो और हम इस पर ज़रूर बनाएंगे अगर कोई बड़ा उलटफेर या बड़ी दिलचस्प यहाँ पर घटना घटित होती है, क्योंकि इस वक्त वोटिंग परसेंटेज ही ये इशारा कर रहा है कि कोई बहुत ज़्यादा बड़ा परिवर्तन हरियाणा में नहीं होने वाला।